तेरे डैड कुड तेरा हाथ मंग के तेन्नुमा बनोना मेरी वाइफ सोनी है वो ओ ओ से येस और नो के मेरे नड़ द्या करेंगी वीडियो को छोड़ने से पहले या फिर लाइक डिसलाइक या फिर कुछ भी कॉमेंट करने से पहले वीडियो को एक मिनार तक जरूर देख लेना उसके बाद आपका जो मन करें आपकी जो मर्जी हो वो वीडियो के साथ कर सकते हो सो गाइज मैं हूँ जाए और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके और मेरे फेवरेट सिंगर जस माने के गाने येस और नो के बारे में और इस गाने के अंदर जो कुछ भी चोटी चोटी मिस्टेक्स हैं जिनको किसी नहीं नोटिस नहीं किया होगा वो मैं आपको बताने वाला हूँ और मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ आपको एंटरेटेन करना है तो वीडियो को बिलकुल मज़े के लिए देखना बिलकुल भी अपने दिल के उपर प्रेसर मत देना क्योंकि यार वीडियो सिर्फ एंटरेटेन्मेंट के लिए हैं और मज़े के लिए हैं तो चलिए आज किस वीडियो को शुरू करते हैं तो गाने की शुरुआत होती हैं इस होटल से जहां पर ये लड़की यहां पर जॉब के लिए आती हैं लेकिन इस होटल का जो मैनेजर है वो उसे बोलता है देख मेडम तू टिक्टोकर है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तू जहाँ चाहेगी वहाँ जोब मिल जाएगी हमारे यहाँ पर टेलेंट को सपोर्ट किया जाता है और तुमको सिर्फ मुझरा करना आता है लेकिन अब टिक्टोक भी चला गया है इसलिए तुम यहाँ पर आ गई बर तस्वरी हम आपको ये जोब नहीं दे सकते आप कहीं और दूसरे प्लेटफोर्म पर जाके मुझरा कीजिए लेकिन जैसे ही इस मैनेजर और इस लड़की यानि की लड़िसा की बाते खतम होने वाली होती है तब ही आते हैं हमारे जस्मानक पाजी और वो सुचते हैं क्यों ना इस मौके का फाइदा उठाए जाए मतलब जोब तो मिली नहीं तो हम ही कुछ ट्राइ कर लेते हैं क्या पता कहीं कोई लड़की सेड हो जाए गुसा नहीं करना मजा कर रहा हूँ एनिवेज आगे बढ़ते हैं और जब जस्मानक यहाँ पर उनकी ओफिस से निकलते हैं तब उनके हाथ में कुछ डोकुमेंट्स होते हैं और उनका सूट होता है लेकिन जैसे ही केमरे का एंगल चेंज के जाता है तो उनके हाथ में से ये डोकुमेंट्स और सब कुछ गाइब हो जाता है और इस लड़की के पास आने के बाद इसके डोकुमेंट्स को भी वो फैक देते हैं और ये लड़की उन्हें कुछ भी नहीं कहती हैं मतलब कैसे? अगर मेरे डोकुमेंट्स को ऐसे कोई फैक दे तो वहीं पर उसका यार ऐसे कोई कैसे फैक देगा? मतलब पूरे जिन्दगी पर की कमाई होती है मतलब बले ही बेक वेंचर थे हम बट फिर भी हर हातों के उपर इतनी ज्यादा लाठियां काने के बाद ये डिग्री मिलती है और इसे हर को ऐसे फैंक देगा मतलब मजा के क्या इसके बाद आजाते हैं अगले सेन के उपर तो जब जस्मानक इस लड़की का हाथ पकड़के होटल से बाहर लाता है और ये दूसरा बंदा जब जस्मानक को इस कार की की देता है तब ये लड़की जो एक्स्प्रेशन्स देती है न इनको देखकर यहाँ पर जस्मानक की जगे कोई हमारे इंडिया का प्रेंक्स्टर होता तो कब का इस लड़की को गोल्ड लिगर बोल के यहाँ से रवाना हो जाता बट यहाँ पर हमारे जस्मानक पाजी ऐसे नहीं है मतलब उनका दिल बहुत बड़ा है बिलकुल इस गाड़े के जितना बड़ा मतलब गाड़े के अंदर जो सेटे हैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ बट गाड़े की जो प्राइज है ना उसकी बात कर रहा हूँ इसके बाद ये दोनों इस कार के अंदर बेट कर एक लोंग ड्राइव पर जाते हैं मतलब जाए जाते हैं जाए जाते हैं और बहुत लंबे टाइम के बाद ये यहाँ पर पहुंच जाते हैं जहाँ पर लरिसा को ये चाबी के साथ कुछ लगाने का होता है ना इसका नाम मुझे भी याद नहीं आ रहा है आपको अगर बता हो तो नीचे comment section में comment करके बताओ तो ये पसंद करती हैं और इसको खरीद देती है और इसके बाद जस्मानक इसको impress करने के लिए इसको इतना गुमाते हैं मतलब गुमाते जाते हैं गुमाते जाते हैं यहाँ पर जस्मानक पाजी ने पहले ही सब कुछ शेट करके रिखा होता है वो मतलब उस लड़की को surprise देने के लिए और यहाँ पर लरिसा बहुत ज़्यादा surprised भी होती है जैसे कि आप लोग उसके face के उपर देखी पारे होंगे यहाँ पर लरिसा जस्मानक को जवाब देती है एक यूनीक तरीके में मतलब जब इन दोनोंने शोपिंग की थी तब ही लड़की की तरफ से हाँ हो चुकी थी और उसने भी surprise देने के लिए पहले ही इसकी holder के अंदर yes लेक के चुपा दिया था और इसके बाद दोनों में लड़ो फूर जाते हैं और अगले ही scene के अंदर यहाँ पर दिन से रात हो जाती है और इसी के साथ इस गाने की ending होती है और दोस्तों यह वीडियो सिर्फ entertainment के लिए बनाए गई थी तो यार बिलकुल भी गुस्ता करने वाली बात नहीं है अगर आप इस mistake वाली वीडियो को देखे एक बार फिट से जस्मानक पाजी की उस वीडियो को देखोगे तो इसे जस्मानक पाजी को ही फायदा होगा तो यहाँ पर बिलकुल भी हेट पहुँचाने वाली कोई बात नहीं है तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और पास में आरे बेर आइकन को भी जरूर दबा देना तो अब मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए बाइए